नमस्कार दोस्तों, अभी डिजिटल चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि आज की वीडियो में आप देखेंगे यानी कि aadhaar card print कैसे करें बिना mobile number registered के। अगर आपका aadhar card में mobile number registered नहीं है, आप aadhar card को डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं, तो आप कैसे बिना mobile number registered के aadhar card download कर सकते हैं यानी कि प्रिंट कर सकते हैं, इसके बारे में फुल वीडियो आपको यानी दिखाएंगे। आज की इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे आपको aadhar card print करना है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा हर दिन की तरह गुजारिश करना चाहता हूँ, अभी डिजिटल चैनल पर अगर आप न्यू है तो इस लाल रंग के बटन को दबा के सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का घंटी भी दबा ले ताकि आप लोगों तक ऐसी नोटिफिकेशन पहुंचता रहेगा। तो हम चलते हैं, जैसे कि आपने थंबनेल को देखा, थंबनेल को देखने के बाद आपको पता चल गया होगा aadhar card print यानी कि aadhar card print करें बिना mobile number registered के। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे आना है गूगल क्रोम में। जैसे यहाँ पे गूगल क्रोम में आएंगे, यहाँ पे देख रहे हैं आधार यानी कि आधार के साइट पे आ जाएंगे। U I D A I dot G O V dot in पर जैसे आप सर्च करते हैं तो कुछ इस प्रकार से इंटरफेस यानी कि ओपन हो जाते हैं। आप यहीं पे देखता है माई आधार यानी कि माई माई प्रायोरिटी यानी कि बहुत से आता है। अब यहाँ से आप देख रहे हैं कि aadhar card को कैसे हम डाउनलोड कर सकते हैं, इसके बारे में देखेंगे। तो सबसे पहले छोटा सा हम स्क्रॉल करके दिखाएंगे, इसी को हम स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पे दिख रहा है ये अपडेट your mobile number, यहाँ पे अपडेट करने के लिए बोल रहा है कि अपडेट आप mobile number में aadhar card कर सकते हैं। लेकिन आपको यहीं पे देख रहा है कुछ नोटिफिकेशन नोट्स देख रहे हैं कि आपको जो है ये आधार सेंटर पर ही जाने पड़ेंगे, यानी कि आधार सेंटर पर जाना होगा। अब हम aadhar card को प्रिंट कैसे करेंगे, तो जैसे कि देख रहे हैं आप घर बैठे ऑर्डर करें आधार पीवीसी कार्ड यानी कि aadhar card को हम आसानी से प्रिंट कर सकते हैं। तो इसी पे हम aadhaar print पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक here पर जैसे क्लिक करेंगे ये पेज मेरा ओपन होगा। ये पेज ये देख रहे हैं कि पेज ओपन हो रहा है। ये ओपन होने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह से आता है, लॉगिन पूछता है, यहाँ पे आधार नंबर मांगता है और वर्चुअल आईडी, ई आईडी यानी तीन प्रकार से लेता है। वर्चुअल आईडी आपके पास है तो वर्चुअल आईडी से आप कर सकते हैं, ई आईडी है यानी कि इनरोलमेंट नंबर, तो इनरोलमेंट नंबर से कर सकते हैं। अगर इनरोलमेंट नंबर नहीं है तो आप आधार नंबर से कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको आधार नंबर देता देना होता है, जैसे कि हम आधार नंबर अपना दे रहे हैं। ये आधार नंबर देने के बाद आप कैप्चा कोड को प्रेस करना होता है। जिस कंडीशन में कैप्चा कोड रहेगा उस कंडीशन में कैप्चा कोड को प्रेस करेंगे। अब यहाँ दो कंडीशन में देख रहे हैं कि आपको दो कंडीशन में aadhar card को आप प्रिंट कर सकते हैं। पहला नंबर तो यहाँ पे देख, दे, बोल रहा है my mobile number is not registered. अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो my mobile number not registered, तो यहाँ पे आपको mobile number प्रेस करने के लिए पूछता है। अगर आपका mobile number registered है तो आप यहाँ पे चेक मार्क नहीं करेंगे, चेक मार्क नहीं करेंगे तो आपको जो mobile number registered है उस mobile number पे ओटीपी जाएगा। अगर आपका चेक मार्क करते हैं, आपके mobile number registered नहीं है, तो इस जगह पे जैसे कि मैं पहले ही बताया था कि अगर आपके mobile number registered नहीं है आधार में तो आप आसानी से प्रिंट कर सकते हैं, यानी कि पीवीसी कार्ड मंगा सकते हैं। तो इस जगह पे आप अपना mobile number प्रेस करेंगे, जैसे कि यहाँ पे mobile number मैं दे दिया, ये mobile number देने के बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देंगे।
सेंड ओटीपी जैसे क्लिक करेंगे, सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से यानी कि आप थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं जो प्रोसेसिंग चलता है, यानी कि यहाँ पे एक ओटीपी मिलेगा मोबाइल पे आपको, जो mobile number आपने प्रेस किया उस mobile number पे ओटीपी आता है, उस ओटीपी को आपको प्रेस करना है। जैसे कि मेरे को ओटीपी मिल गया, अब ये ओटीपी मिलने के बाद टर्म्स एंड कंडीशन को यानी कि टर्म्स एंड कंडीशन को हमें एक्सेप्ट करना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे, सबमिट क्लिक, सबमिट पे क्लिक करते ही मेरा ये प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाता है, यानी सबमिट होना स्टार्ट हो जाता है। अब यहाँ पे देख रहे हैं कि ये बोल रहा है प्रीव्यू इज नॉट अवेलेबल, यानी कि आपका जो प्रीव्यू है, जो आपका डिटेल्स है, यानी कि अवेलेबल नहीं दिखाता है। लेकिन हम एक तरीका और दिखाएंगे, जैसे पीवीसी, जैसे पीवीसी कार्ड पे हम दोबारा से रजिस्टर करते हैं, यानी दोबारा से जाते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं अगर आपका mobile number रजिस्टर्ड होगा, जैसे कि यहाँ पे सबसे पहले आधार नंबर हम प्रेस करेंगे, आधार नंबर प्रेस करेंगे, आधार नंबर के बाद यहाँ पे कैप्चा कोड को प्रेस करेंगे। कैप्चा कोड देने के बाद जैसे माई आधार, पहले से मेरे mobile number अगर रजिस्टर्ड है, सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे हम। सेंड ओटीपी पे जैसे ही क्लिक करेंगे, सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे पूछता है, यानी कि फिर से दोबारा से आपको ओटीपी, यानी कि ओटीपी मांगता है कि आपके आधार में जो रजिस्टर्ड है, जो mobile number पहले से रजिस्टर्ड है, उस पर ओटीपी भेजा गया है, उस ओटीपी को आपको प्रेस करना है। यहाँ ओटीपी डालेंगे, ओटीपी डालने के बाद टर्म्स एंड कंडीशन को सेम एक्सेप्ट करना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद अब हमें करना क्या है, ये देख रहे हैं कुछ इस प्रकार से डिटेल्स आता है, नाम आता है और यहाँ पे यहाँ पे नाम आ जाता है, कैंडिडेट का फोटो आ जाता है। इस तरह से कुछ हमारा यानी कि पीवीसी कार्ड का इमेज आ जाता है, जो कि आप आसानी से देख सकते हैं। और पूरे एड्रेस आ जाता है, यानी ये ब्लर किया गया है, आपको ब्लर के दिखा रहा है क्यों, क्योंकि ये आ, हम कुछ डिटेल्स अपना फ़ोन नहीं कर सकते इसलिए। तो ये देख रहे हैं। अब यहाँ पे करना क्या होता है, हम पुराने वाले डिटेल्स पे आते हैं, जो यानी mobile number रजिस्टर्ड नहीं था उस पर। अब मेक पेमेंट पे हमें क्लिक कर देना है। मेक पेमेंट पे जैसे ही क्लिक करेंगे, ये पेमेंट मांगता है, यानी कि आपको पेमेंट करने के लिए बोलता है। अब पेमेंट कितना का करना होता है ये भी हम बताएंगे, यानी कि पूरा डिटेल्स दिखाएंगे जो आपको स्टेप बाय स्टेप कि आपको कितना पेमेंट करना पड़ रहा है। देख रहे हैं पेमेंट किस प्रकार से कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड के माध्यम से भी कर सकते हैं। अगर क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड पे आप क्लिक करते हैं तो क्रेडिट कार्ड के माध्यम से भी कर सकते हैं। अगर क्रेडिट कार्ड के माध्यम से आप नहीं करना चाहें तो यहाँ नेट बैंकिंग के माध्यम से कर सकते हैं, यूपीआई के माध्यम से कर सकते हैं, यानी फ़ोन पे गूगल पे के माध्यम से भी कर सकते हैं। तो हम यहाँ से नेट बैंकिंग के माध्यम से करते हैं। जैसे भी जिस भी आपका नेट बैंकिंग हो, एसबीआई हो या एचडीएफसी हो, एक्सिस बैंक हो, कोई भी कर सकते हैं। यानी कि अब यहाँ पे हम जो नेट बैंकिंग का है यूजर आईडी एंड पासवर्ड डालेंगे।
ये देख रहे हैं पासवर्ड देने के बाद यहाँ पे हम लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। लॉगिन पे जैसे क्लिक करते हैं अभी इस प्रकार से देख रहे हैं फिफ्टी रुपीज़ यानी पचास रुपये का आपको यहाँ पे पेमेंट मांगता है। अब इसी पेमेंट पे हम कंफर्म करते हैं। कंफर्म जैसे ही करेंगे यहाँ पे अपना सिक्योरिटी मांगता है, जो भी आप सिक्योरिटी डाले होंगे यहाँ पे सिक्योरिटी डालेंगे। अब यहाँ सबमिट पे क्लिक कर देंगे। सबमिट पे जैसे क्लिक करेंगे, सबमिट पे क्लिक करने के बाद अब हमारा पे हो जाता है, जैसे कि पे और बी यानी कि पेमेंट पे होता है। अब यहाँ पे जैसे सक्सेसफुल होता है, अब सक्सेसफुल होने के बाद अब होगा क्या, सक्सेसफुल होने के बाद अब आपको एक रिसिप्ट मिलती है। कभी-कभी सर्वर की वजह से आपको रिसिप्ट अगर नहीं मिल पाती है तो आप दोबारा से रिफ्रेश कर लें। रिफ्रेश करने के बाद भी अगर आपको नहीं मिल पाता है तो आप यहाँ पे दोबारा से रिफ्रेश करें तो फिर भी आपको एक मैसेज आपको ये देख रहे हैं, जैसे कि आपको ये डाउनलोड हो गया। ये देख रहे हैं यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आ गया, यानी कि आपका जो डिटेल्स है ये पेमेंट का आ गया। अब यहाँ पे डाउनलोड पेमेंट हम कर लेंगे, डाउनलोड पेमेंट के यानी कि रिसिप्ट कर लेंगे। इस रिसिप्ट को जैसे हम ओपन, अगर हम आपको ओपन भी करके दिखाएंगे कि रिसिप्ट ओपन करने के बाद क्या-क्या डिटेल्स रहता है। जैसे कि लास्ट का यहाँ पे देख रहे हैं आपको ये, ये आता है, यानी कि किस डेट को आपने ट्रांजेक्शन किया है, टाइमिंग क्या है ट्रांजेक्शन करने का, ये सारे एस आर एन नंबर यानी कि ट्रांजेक्शन नंबर और रिसिप्ट नंबर, ये सारे डिटेल, ये सारे डिटेल्स आपको देते हैं। और पेमेंट यानी कि अमाउंट कितना आपने पे किया है। जैसे कि मैं रिसिप्ट ओपन करता हूँ, ये रिसिप्ट ओपन करने के बाद आप देख रहे हैं कुछ इस प्रकार से रिसिप्ट आपको दिखाता है। ये आपका रहता है, यानी कि ये आधार नंबर, आधार नंबर जो रहता है, यू I D number, ये कुछ इस प्रकार से हो जाता है, जो कि आपको आधार नंबर पूरा नहीं दिखाता है क्योंकि किसी का आधार नंबर आपको हाइड कर दिया जाता है। तो आपने देखा कि आधार कार्ड को हम कैसे आसानी से यानी कि प्रिंट कर सकते हैं, कैसे प्रिंट पीवीसी कार्ड मंगा सकते हैं बिना मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड के। अगर मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो आपको डाटा शो करता है, अगर मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो आप आसानी से मंगा सकते हैं, यानी कि इस वाले ऑप्शन से पीवीसी कार्ड के ऑप्शन पे जाके। तो थैंक यू दोस्त, जैसे वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो अच्छा लगा जरूर वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि आपके दोस्तों को भी पता चले कि बिना मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड के हम कैसे पीवीसी कार्ड मंगा सकते हैं।